साथियों, आज की वीडियो में हम लोग सीखेंगे Macbeth को और Macbeth पर आधारित ये हमारी दूसरी वीडियो है। इससे पहले भी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो एक बार जा कर के देख लें, क्योंकि उस वीडियो में मैंने पूरी हिंदी स्टोरी को कवर किया है। साथ ही साथ इसके Macbeth पर आधारित जितने भी हमारे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स थे उनको भी बेहतर तरीके से एक्सप्लेन किया है। अब हम लोग आज की वीडियो में जो लोग जिस चीज़ को डिस्कस करेंगे वो है हमारा कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को जो कि Macbeth पर आधारित हैं, और ये क्वेश्चंस एक से लेकर के पचास तक आज की वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। तो चलो शुरुआत करते हैं important questions okay on based on Macbeth. सबसे पहला क्वेश्चन हमारा ये है कि ड्यूरिंग which period, कौन से पीरियड के दौरान आप शेक्सपियर्स ड्रामेटिक, यहाँ पे कैरियर कर लीजिएगा, वाज Macbeth कंपोज्ड। तो कौन सी पीरियड के दौरान? थर्ड पीरियड के दौरान। अब अगर हम थर्ड पीरियड की बात करते हैं, यानी कि Macbeth की रचना, Macbeth प्ले की रचना शेक्सपियर के किस काल में हुई थी? तो तीसरी अवधि में, जिसे डाइडन ने आउट ऑफ डेथ के रूप में क्या करा था, डिजाइनेटेड किया था, ध्यान रखिएगा। अगला हम बात करेंगे दूसरा question, to which class of Shakespeare's play does Macbeth belong. जो विलियम शेक्सपियर ने बहुत सारे प्लेस लिखे हैं जिसमें कॉमेडी लिखी है, रोमांसेस लिखे हैं, ट्रेजेडीज लिखी हैं, ओके, डार्क कॉमेडीज भी लिखी हैं। तो Macbeth क्वेश्चन ये करा गया है कि Macbeth उनमें से किस में बिलोंग करता है, ट्रेजेडी है, कॉमेडी है, क्या है? तो ये दोस्तों हमारा क्या है, एक ट्रेजेडी है। Macbeth ने चार प्रमुख ट्रेजेडीज लिखी हैं जिसमें Hamlet, Othello, King Lear, Macbeth. Macbeth भी उनमें से क्या है, इंपॉर्टेंट है। और उन चार ग्रेट ट्रेजेडीज में से Macbeth जो है, मैं चार की बात कर रहा हूँ, सिर्फ एच ओ के एम, इनका क्रॉनिकल ऑर्डर पूछ लिया जाता है कभी-कभी। सबसे पहले हैमलेट, फिर ओथेलो, फिर किंग लियर, इसके बाद Macbeth. तो इन चार ग्रेट ट्रेजेडीज में से जो Macbeth है वो उनकी सबसे लास्ट ट्रेजेडी है। क्लियर हो गया दोस्तों। नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे तीसरा question, in what kind of atmosphere does the play open. जब Macbeth प्ले की शुरुआत होती है, ओपनिंग सीन होता है इसका एक्ट वन सीन वन में, तो किस से शुरुआत होती है? यानी कि Macbeth जो प्ले है शेक्सपियर के नाटकों को, वो किस माहौल में खुलता है, किस तरीके से उसकी शुरुआत होती है। तो हमने शुरुआत में उसकी पहली लाइन ही बताई थी कि थंडरिंग हो रही है, लाइटनिंग, डार्कनेस एंड मिस्ट्री, यानी कि आकाश में बिजली चमक रही है, गड़गड़ाहट हो रही है और अंधेरा है। और एक टीला है, टीले पर तीन जो है वो चुड़ैलें यानी कि कुछ जादूगरनियाँ बैठी हुई हैं, तो वहाँ से इस प्ले की शुरुआत होती है दोस्तों। इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे where is the opening scene of the play laid, यानी कि ओपनिंग सीन कहाँ से जो नाटक का शुरुआती दृश्य कहाँ रखा गया है, तो एक रेगिस्तानी जगह पर, यानी कि इन अ डेजर्ट प्लेस में। डेजर्ट प्लेस सुनसान जगह कह लो, वहाँ पर इसका ओपनिंग सीन होता है जहाँ पे तीन चुड़ैलें दिखाई जाती हैं, थ्री विचेज एक टीले पर बैठी हुई दिखाई जाती हैं, जो कि Macbeth के बारे में क्या करती हैं, प्रोफेसी करती हैं, भविष्यवाणी करती हैं कि वो आने वाले समय में then of काउडर और स्कॉटलैंड का किंग बनेगा। अगला क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे, how many witches, कितनी विचेज, कितनी जादूगरनियाँ या चुड़ैलें कह सकते हो, कुछ भी बोल लीजिए इनको। Okay, are there in the play, play में टोटल कितनी है, थ्री, लेकिन एक जो है तीन तो बिचेज हैं और एक इनकी रानी दिखाई जाती है हिकेट, ध्यान रखना। Next, of which country was Duncan king, जो राजा डंकन थे वो कौन सी देश के राजा थे, स्कॉटलैंड के। ओके, कहाँ के राजा थे, स्कॉटलैंड के। How many prophecies did witches make, जो बिचेज होती हैं, तीनों बिचेज होती हैं, वो कितनी भविष्यवाणी करती हैं, तीन। ध्यान रखिएगा इस बात को, चुड़ैलों ने कितनी भविष्यवाणी की, तो आंसर आपका क्या होगा, तीन भविष्यवाणियां की। Okay, what was the third prophecy of the witches, यानी कि जो विचेज थी, चुड़ैल थी, उस चुड़ैलों की तीसरी भविष्यवाणी क्या थी, वो तू जो तीसरी भविष्यवाणी ये थी कि Macbeth जो है वो स्कॉटलैंड का राजा बनेगा, यानी कि डेट वह ये थी कि Macbeth वुड भी होगा the future king, आने वाला राजा होगा आप स्कॉटलैंड, स्कॉटलैंड का फ्यूचर किंग होगा। ये भविष्यवाणी की थी, ये प्रोफेसी की थी किसने, बिचेज ने, थ्री बिचेज ने, किसके बारे में, Macbeth के बारे में। अगला, who were the two sons of Duncan, Raja Duncan के दो बेटों के नाम क्या थे, तो एक का नाम मैलकम था और दूसरे का नाम डोनाल्वेन था। पहले का नाम क्या था, मैलकम, और दूसरे का नाम डोनाल्वेन। मैलकम जो होता है वो बड़ा बेटा दिखाया जाता है राजा डंकन का, और डोनाल्वेन जो है वो छोटा बेटा दिखाया जाता है। जब राजा डंकन की Macbeth के द्वारा हत्या कर दी जाती है तो Macbeth जो मैकलम होता है वो स्कॉटलैंड को छोड़ करके इंग्लैंड भाग जाता है, और इसका जो छोटा भाई डोनाल्वेन होता है, मैकलम का छोटा भाई, वो कहाँ पहुँच जाता है, आयरलैंड भाग जाता है। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा कि डंकन के कितने पुत्र हैं, मैकलम और डोनाल्वेन। दूसरा हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर दस की, who were the two generals of king Duncan's army. Raja Duncan की आर्मी में, जो कि स्कॉटलैंड का राजा डंकन होता है, उसकी आर्मी में दो जनरल के नाम बताना है, तो Macbeth और बैंको। कौन होते हैं, Macbeth और बैंको। क्लियर हो गया।
राजा डंकन की सेना के दो सेनापति कौन थे? तो दो सेनापति कौन थे? Macbeth और बैंको था। इसके बाद में हम बात करेंगे what was the name of Banquo son, Banquo के पुत्र का नाम क्या था? तो फ्लिंस। और वैसे तो अगर मैं फ्लिंस का मीनिंग बताएं तो फ्लिंस का मतलब इश्क करना भी होता है। क्या होता है? इश्क करना। लेकिन यहाँ पर बैंको के पुत्र का नाम है फ्लिंस। दूसरा हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर बारह की, who was the rebel, विद्रोही कौन होता है? होम Macbeth, जिसको Macbeth डिफीट कर देता है एंड किल्ड, मार देता है। वह विद्रोही कौन था जिसको Macbeth ने हराया और मार डाला? तो वो विद्रोही कौन था? मैकडोनाल्ड था। कौन था? मैकडोनाल्ड, जो कि then of काउडर था Macbeth के बनने से पहले। लेकिन जब Macbeth उसको हरा देता है, मार देता है, तो उसके स्थान पर राजा डंकन किसको then of काउडर बना देता है? Macbeth को ही। तीसरा question, sorry thirteen number question है हमारा, what was the name of the officers attending on Macbeth. Macbeth की पर उपस्थित जो अटेंडिंग ऑफिसर होता है उसका नाम क्या था? तो सीटन। क्या नाम था? सीटन, ध्यान रखना। अगला हम बात करेंगे फोर्टीन नंबर क्वेश्चन की, who was ordered by Duncan to be executed, यानी कि डंकन के द्वारा किसको आदेश दिया गया कि उसे मार दिया जाए, एग्जीक्यूटेड कर दिया जाए। टू बी एग्जीक्यूटेड का मतलब उसे मार दिया जाए। तो किसने आदेश दिया था? डंकन ने। किसको मारने का? तो thane of Cawdor. Thane of Cawdor कौन होता है? मैकडोनाल्ड। इसके बाद में अगला क्वेश्चन है कि गिविंग द डिस्क्रिप्शन, आपको वर्णन करना है ऑफ the battle, battle field का, युद्ध क्षेत्र का वर्णन करके दिखाना है। दी सर्जेंट सेज, सर्जेंट कहता है and fortune showed like a rebel's whore. इसका मतलब समझिएगा कि लड़ाई का विवरण देते हुए जो सार्जेंट होता है, सार्जेंट तुमने देखा होगा जब हमने हिंदी स्टोरी पढ़ाई थी तो सार्जेंट भागा भागा आता है, तो वो लड़ाई का विवरण देते हुए सार्जेंट कहता है और भाग्य एक विद्रोही वैश्या की तरह दिखा। होल्ड, होर का मतलब होता है वैश्या, रेवेल्स होर। ओके, अगला तो इसका आंसर क्या होगा? Fortune the goddess, okay, seemed in the favour the rebel as if she were his mistress. Fortune जो है, जो देवी थी, the goddess थी, ऐसा लग रहा था जैसे विद्रोहियों के पक्ष में हो, जैसे कि वो उनकी क्या हो, मिस्ट्रेस हो, रखैल हो। अगला, speaking of Macbeth and Banquo the sergeant says. अब Macbeth और बैंको से बात करते हुए सार्जेंट क्या कहता है? Macbeth और बैंको से बात करते हुए सार्जेंट कहता है, क्या कहता है? और memorise another goal सॉरी गालगोथा। क्या लिखा है उन्होंने? लिखा है किसी अन्य गलगोटे को याद करो। गालगो गोलगोथा क्या है? ये गोलगोथा था कौन? What is Golgotha? Golgotha a place of the skull. Golgotha क्या है? एक स्थान है। गोलगोथा बाइबल में बाइबल में वर्णित खोपड़ी का स्थान, यानी कि place of skull mentioned in the Bible. It was the place where Christ was crucified, यानी कि उन्होंने कहा यदि यह वही स्थान था जहां ईसा मसीह को क्रूस पर चढ़ाया गया, सूली पर चढ़ाया गया, इसलिए हत्या और रक्तपा-, रक्तपात के, यानी कि हेंस इस प्रकार a place of murder and bloodshed means होता है रक्तपात। अब गोल, तब से इस गोलगाथा जगह, गोलगोथा सॉरी गोलगोथा, आप अपने हिसाब से प्रोनाउंसिएट कर लीजिएगा दोस्तों। आ, गोलगोथा जो बाइबल में क्या है, एक बहुत ही हत्या और रक्त, रक्तपात से संबंधित स्थान है जहां ईसा मसीह को फांसी पर चढ़ाया गया था, ओके, क्रूसिफाइड किया गया था। सत्रह नंबर क्वेश्चन हमारा कहता है कि रॉस स्पीक, जो रॉस होता है वो बोलता है आप बेलोनाज के बारे में, बेलोनाज ब्रिडग्रूम। तो बेलोनाज ब्रिडग्रूम किसको बोलता है? Whom does he refer to, यानी कि ये जो रॉस नाम का व्यक्ति है, कैरेक्टर है, वो बेलोनाज यानी कि किसे वो रेफर करता है? तो Macbeth के लिए रेफर करता है। Bellona was the Roman goddess of war. और बेलोना कौन होती हैं? बेलोना जो होती हैं वो आ, रोमन गॉडेस ऑफ वार दिखाई जाती हैं, यानी कि युद्ध की देवी दिखाई जाती हैं। कहाँ? रोम में। तो इतना क्लियर हो गया, रॉस ने, आ, बेलोनाज ब्रिडग्रूम किसको बोला? Macbeth को। Whom does he refer to. अब पूछा भी जा सकता है कि बेलोनाज ब्रिडग्रूम किसको रेफर किया गया है, तो आप याद रखिएगा किसको रेफर किया गया है, Macbeth के लिए। ओके, और इसमें बेलोना क्या है? बेलोना जो है वो रोमन गॉडेस ऑफ वार कहलाती हैं। अगला हम लोग डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर अठारह, और क्वेश्चन नंबर अठारह हमारा क्या कहता है कि हु स्पोक these word, यानी कि इन शब्दों को किसने कहा। So foul and fair a day I have not seen. Who spoke these words, तो ये शब्द कहने वाला कौन है? Macbeth है। लेकिन इन शब्दों को ऐसे हमें याद नहीं रहेगा, तो ज़रा समझिएगा इनको हिंदी क्या है, इनका मतलब क्या है, मीन्स क्या है। तो इसका मतलब ये हुआ so foul and fair a day, एक दिन में फाउल एंड फेयर, अच्छा और बुरा दिन, I have not seen, मैंने नहीं देखा। इसका मतलब अगर मैं एक्सप्लेन करूं तो इस तरीके से कि मैंने एक दिन में, एक ही दिन में कभी भी, एक मैंने एक दिन में कभी ऐसा नहीं देखा जो एक ही समय में इतना अच्छा और बुरा वक्त हो।
इसका मतलब क्या हुआ कि एक ही दिन में कभी ऐसा नहीं देखा है जो एक ही समय में इतना अच्छा और बुरा वक्त एक साथ हो। इसका अर्थ ये हुआ। कौन कहता है ये? Macbeth. 19 नंबर पे होम डिड डंकन डिक्लेयर, जो राजा डंकन होते हैं वो किसको डिक्लेयर करते हैं? His heir, heir, his heir का मत, इसको एयर बोलते हैं। एयर का मतलब होता है उत्तराधिकारी। अपना उत्तराधिकारी किसको डिक्लेयर कर देते हैं? और दी प्रिंस ऑफ कम्बरलैंड, और कम्बरलैंड का राजकुमार किसको डिक्लेयर करते हैं राजा डंकन? तो किसे? मैलकम को। और ये मैलकम कौन होता है? उनका बड़ा बेटा दिखाया जाता है। मैलकम कौन होता है? उनका बड़ा बेटा। तो 19 नंबर आपको समझ आ गया होगा कि डंकन ने किसको अपना उत्तराधिकारी और प्रिंस ऑफ कम्बरलैंड घोषित किया था, तो किसको किया था? मैलकम को। मैलकम कौन है? उनका बड़ा बेटा है। अगला क्वेश्चन नंबर 20 हमारा कहता है who did not believe much in the prophecies. Prophecies का मतलब होता है भविष्यवाणी में, ऑफ the witches, चुड़ैलों की। ओके, ये कुछ नहीं है। तो आ, क्वेश्चन ये है कि किसने चुड़ैलों की भविष्यवाणियों में ज़्यादा विश्वास नहीं किया? किसने चुड़ैलों की भविष्यवाणियों में ज़्यादा विश्वास नहीं किया? तो किसने नहीं किया था? वो व्यक्ति कौन था? बैंको। क्योंकि बैंको और Macbeth दोनों ही युद्ध क्षेत्र से वापस लौट करके आ रहे थे, तो रास्ते में जंगल में तीन चुड़ैलें मिलती हैं, थ्री विचेज मिलती हैं, जो आ, बैंको और Macbeth के बारे में भविष्यवाणी करती हैं। लेकिन Macbeth उनकी भविष्यवाणियों को सीरियस ले लेता है और इसके बाद वो अपराध की राह पर चल देता है। यही उसका ट्रेजिक फ्ला होता है इस प्ले का। अगला क्वेश्चन हम बात करते हैं कि if chance will have me king, अगर हमको, कौन कहता है? Macbeth कहता है कि भगवान ने मुझको किंग बनने का मौका दिया है। If chance will have me a king, king बनने का मौका दिया है। चांस में क्राउन मी, यानी कि मेरी ताज पोशी होने का मुझे मौका मिला है, मेरे सर पर ताज सजने का मौका मिला है। Without my stir, who spoke these word, ये शब्द कौन कहता है? तो Macbeth कहता है। ओके, अगला क्वेश्चन, होम किसे, होम का मतलब किसे, in the words of Macbeth, Macbeth के शब्दों में the witches worship and when, और कब। तो दो विचेज होती हैं, तीन चुड़ैलें होती हैं, जादूगरनियाँ होती हैं, वो वर्शिप पूजा करती हैं द गॉडेस ऑफ हेकेट, यानी कि उनकी रानी होती है जो कि गॉडेस ऑफ हेकेट कहलाती है, एट डेड ऑफ नाइट यानी कि रात को। When means जब पीपल आर डिस्टर्ब्ड, जब लोग डिस्टर्ब होते हैं। Okay, big dream in their sleep, जब वो सो रहे होते हैं तो बुरे बुरे सपनों में खोए हुए होते हैं, उस समय ये तीनों विचेज अपनी देवी हेकेट की क्या करती हैं, रात को पूजा करती हैं दोस्तों। अगला हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट, इन A famous soliloquy, एक बहुत ही प्रसिद्ध इनकी सलीलिक्यू है, बिगिनिंग शुरुआत with this is a dagger which I see before me. Dagger means क्या होता है, आ, छुरा कह सकते हो, कृपाण कह सकते हो या कटारी कह सकते हो, ठीक है, कुछ भी आप बोल लीजिएगा। तो यहाँ पर या खंजर कह लो, ओके, क्या यह एक खंजर है? Is this a dagger, समझिएगा, is this a dagger, क्या यह एक खंजर है? Which I see before me, जिसे मैं अपने सामने देखता हूँ, के साथ शुरू होने वाले एक प्रसिद्ध सलीलिक्यू के बारे में बात करते हैं। Okay, Macbeth speak of Tarquin's ravishing okay strides, यानी कि टारक्विन की शानदार प्रगति की बात करता है। यहाँ पर who was Tarquin, question अब निकल करके आइए, टारक्विन कौन है, और दूसरा होम did he रेबिस, और वो किसको रेबिस, किसका नाश करना चाहता है। रेबिस मीन्स होता है नाश करना। तो आंसर समझिएगा, थोड़ा बड़ा आंसर है, समझ लीजिएगा। टारक्विनियस सेक्टस, ये टारक्विनियस सिक्सटस टारक्विनियस सुपरबस का पुत्र है, son of Tarquinius Superbus. Clear हो गया। पूछा जा सकता है टारक्विनियस सेक्टस कौन है, तो टारक्विनियस सेक्टस मैकबेथ प्ले में टारक्विनियस सुपरबस का पुत्र दिखाया जाता है। The last of the legendary kings of Rome, Rome के महाराजाओं में अंतिम। उन्होंने टारक्विनियस ओके कोलेटिनस की पत्नी लुक्रेशिया के साथ बलात्कार किया। He raped Lucretia wife of Tarquinius. Okay, आ, इसके बारे में हमने पहले भी एक बार वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। This led to the dethronement of Tarquinius okay Superbus and the establishment of the republic. This story form the subject of Shakespearean poem the rape of Lucrece. जब आप रेप ऑफ लुक्रीस को देखोगे तो उसमें बहुत अच्छे से एक क्वेश्चन आपको समझ आ जाएगा। दूसरा, how did Macbeth became king of Scotland, यानी कि how means कैसे, did Macbeth become बन जाता है किंग ऑफ स्कॉटलैंड, वो कैसे बन जाता है? बाय मर्डरिंग डंकन, डंकन का मर्डर करके, यानी कि मैकबेथ स्कॉटलैंड का राजा कैसे बना, तो डंकन की हत्या करके बना। दूसरा क्वेश्चन नंबर 25, where was Duncan murdered, Duncan का मर्डर कहाँ किया गया? मैकबेथ के कैस्टल में। कहाँ, और मैकबेथ के कैस्टल का नाम क्या था? तो इनवर्नेस। क्लियर हो गया। डंकन का मर्डर कहाँ हो-, मर्डर कहाँ होता है, हत्या कहाँ होती है?
Macbeth के कैस्टल में। 26 number, the play Macbeth begin कैसे शुरू होता है? शुरुआत में बड़ा डिटेल से क्वेश्चन था, एडमिड थंडर से, यानी कि Macbeth नाटक की शुरुआत होती है थंडरिंग से, बिजली चमक रही है, ओके, और गड़गड़ाहट बादलों में हो रही है, वहाँ से शुरुआत होती है। अगला, what is the complete title of the play? Most important है, कई बार पूछा जा सकता है कि Macbeth प्ले का कंप्लीट टाइटल क्या है, तो द ट्रेजेडी ऑफ Macbeth. इनको कहीं नोट डाउन कर लीजिएगा, कहीं लिख लीजिएगा कि Macbeth प्ले का कंप्लीट टाइटल क्या है, तो the tragedy of Macbeth. When was it performed first? सबसे पहले Macbeth प्ले को कब परफॉर्म किया गया? 1606 में परफॉर्म किया गया। इसके बाद when was it first published, और सबसे पहली बार इसको पब्लिश कब करवाया गया Macbeth को, तो 1623 में विलियम शेक्सपियर के फर्स्ट फोलियो में इसको पब्लिश करवाया गया। What is the source of the play, और इस प्ले का दोस्तों सोर्स क्या है, तो हॉलिन्सयार्ड क्रॉनिकल्स। हॉनी जो हॉलिन्सयार्ड क्रॉनिकल्स हैं वो इनका क्या है, स्रोत है। तो नाटक का स्रोत क्या है, हॉलिन्सयार्ड के क्रॉनिकल। इसके बाद नाटक में आने वाले पात्र कौन-कौन से, who are the first character to appear in the play. बहुत अच्छा बात है कि इस प्ले में जो है सबसे पहला कैरेक्टर कौन दिखाया जाता है, तो थ्री विचेस दिखाई जाती हैं, तीन जादूगरनियाँ दिखाई जाती हैं। Who was the king of Scotland before Macbeth? Macbeth से पहले स्कॉटलैंड का राजा कौन होता है, तो किंग डंकन होता है। और इस किंग डंकन की हत्या कौन कर देता है, Macbeth. Macbeth राजा डंकन की हत्या करके खुद स्कॉटलैंड का राजा बन जाता है। Who kills Macbeth? अब Macbeth को कौन मारता है? Macbeth डंकन को मारता है, और Macbeth को कौन मारता है? मैकडफ मारता है। और मैकडफ की फैमिली को कौन मार देता है? Macbeth. इसी का बदला लेने के लिए मैकडफ भी Macbeth को मारता है। बेसिकली बदला नहीं, वो अपने स्कॉटलैंड से बहुत ज़्यादा प्यार करता है, और ये जो Macbeth होता है वो लोगों को सताने लगता है, तो इसलिए, आ, स्कॉटलैंड वासियों को इसके मुक्त कराने के लिए, इसके शासन से मुक्त कराने के लिए वो जो है इंग्लैंड जाता है, और इंग्लैंड में राजा की सेना के साथ मिलकर के इसको किले पर आक्रमण कर देता है। चलो अगला देखते हैं। तो यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि who kills Macbeth, Macbeth को मारता कौन? मैकडफ मारता है। अगला question, which play of Shakespeare is called the Scottish play? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सा प्ले विलियम शेक्सपियर का स्कॉटिश प्ले के नाम से जाना जाता है, तो वो Macbeth जाना जाता है। How many witches are referred in the play? इस प्ले में टोटल कितनी विचेज हैं? थ्री विचेज हैं, और चौथी इन विचेज की रानी दिखाई जाती है जिसका नाम होता है Hecate. Who is the queen of witches?
इस विचेज की रानी कौन, वो थ्री विचेज होती हैं, उनकी रानी कौन दिखाई जाती है? हिकेट जिसका नाम होता है। Who defeated the forces of Norway and Ireland. Norway की सेना और आयरलैंड की सेना को कौन हरा देता है? तो Macbeth और बैंको हरा देता है। नॉर्वे और आयरलैंड की सेनाओं को किसने हराया? Macbeth और बैंको ने हराया। इसके बाद MacDonald, who is MacDonald? MacDonald कौन है? तो मैकडोनाल्ड कौन है? द ट्रेटर है and thane of Cawdor. Okay, तो ट्रेटर का मतलब होता है गद्दार और then of काउडर दिखाया जाता है। इसके बाद में हम बात करेंगे who called Macbeth thane of Glamis, यानी कि then of Glamis किसने कहा था Macbeth के लिए? तो फर्स्ट विच ने, पहली विच ने क्या कहा कि तुम then of Glamis बनोगे। और how does the second witch greet Macbeth, दूसरी चुड़ैल Macbeth को किस तरीके से नमस्कार करती है, यानी कि किस तरीके से उसके बारे में क्या प्रोफेसी करती है कि वो जो है then of काउडर बनेगा। और what were the words of third witch, लेकिन उनमें से जो तीनों विच थी लास्ट वाली थर्ड विच के कौन से शब्द थे, उसने Macbeth के बारे में क्या प्रोफेसी की थी? तो क्या की थी? He will be the king of Scotland की वह स्कॉटलैंड का राजा बनेगा। अगला, तो पहली दूसरी और तीसरी विचेज की तीनों की कहानी पता लग गई। पहली विचेज ने क्या कहा? Then of Glamis बनोगे, फर्स्ट विच था। दूसरी विच ने कहा then of काउडर और तीसरी विच ने कहा he will be the king of Scotland, वो स्कॉटलैंड का राजा होगा। अगला क्वेश्चन हमारा है he will father a line of kings though he himself will not be one who uttered these words. इसका मतलब ये हुआ वह राजाओं की एक पंक्ति का पिता, यानी कि सभी राजाओं का फादर बनना चाहता, हालांकि वह स्वयं एक ऐसा नहीं होगा। ओके, ये किसने कहा था? विचेज ने अबाउट बैंको, बैंकों के बारे में। एक बात फिर मैं इसे और अच्छे से रिपीट कर देता हूँ। He will father a line of kings, okay, though he himself will not be one, यानी कि जब Macbeth के बारे में ये तीनों बिचेज जो हैं प्रोफेसी कर रही थी, भविष्यवाणी कर रही थी, तो बैंकों के बारे में भी भविष्यवाणी की जाती है। बैंको पूछता है मेरे बारे में कोई भविष्यवाणी है, तो बिचेज बताती हैं कि तुम, यानी कि ही किसके लिए यूज किया गया है? बैंकों के लिए। ही हिमसेल्फ यानी कि वह स्वयं, बैंको स्वयं will not be one, यानी कि वो कभी भी स्कॉटलैंड का राजा नहीं बनेगा, लेकिन he will father a line of kings, लेकिन वो स्कॉटलैंड के राजा का पिता कहलाएगा। इसका मतलब उसने ऐसी भविष्यवाणी की कि आपके आने वाले जो पूर्वज होंगे, आने वाली जो पीढ़ी है, आपका जो बेटा फ्लिंस है वो जरूर स्कॉटलैंड का राजा बनेगा, लेकिन तुम नहीं बनोगे। तो बिचेज कहती हैं अबाउट बैंको, बैंकों के बारे में। तो समझ गए। अब हम ये क्वेश्चन करें कि विचेस ने बैंको के बारे में कौन सी प्रोफेसी की, तो इस प्रोफेसी को आपको याद रखना है कि he will father a line of kings though he himself will not be one, यानी कि उसके पुत्र तो स्कॉटलैंड के राजा बनेंगे लेकिन वो कभी भी स्कॉटलैंड का राजा नहीं बनेगा। अगला क्वेश्चन ये है कि where was Macbeth castle, Macbeth का कैस्टेल कहाँ है, तो इन एट इनवर्नेस में। और मैकबेथ के कैस्टेल ये इनवर्नेस की पहाड़ियाँ होती हैं, मैं बता चुका हूँ। तो इनवर्नेस की पहाड़ियों पर मैकबेथ का कैस्टल बना हुआ है, इसीलिए उस कैस्टल का नाम क्या है, इनवर्नेस कैस्टल है। Who kills King Duncan, राजा डंकन को कौन मारता है, तो मैकबेथ मारता है। Here ले डंकन, यहाँ तो Duncan okay his silver skin laked with his golden blood, who states these words, Macbeth. अब यहाँ पे ए डंकन को, यहाँ पर डंकन को रखा गया है, उसकी चांदी जैसी एकदम सिल्वर जैसी, अ, त्वचा उसके सुनहरे खून में सनी हुई थी। ए डंकन की बॉडी रखी हुई है, उसकी जो बॉडी है वो चांदी की त्वचा जैसी दिख रही है और उस त्वचा पर उसके सुनहरे यानी कि एकदम लाल लाल खून से पूरी की पूरी बॉडी सुनी, आ, सनी हुई है। ये शब्द कौन कहता है, कौन कहता है, मैकबेथ कहता है दोस्तों। अगला next question number 46, all hail Macbeth, hail is the thane of Glamis who says, पहली फर्स्ट विच कहती है। फर्स्ट विच का ये डायलॉग जरूर याद रखना कि पहली विच ने मैकबेथ के बारे में क्या प्रोफेसी की कि वो जो है ग्लेमिस का थेन बनेगा, then of ग्लेमिस बनेगा। ये फर्स्ट विच ने then of Cawdor second witch और he will be the king of Scotland, ये थर्ड विच थी। तो अब क्लियर हो गया यहाँ पर। अगला हम क्वेश्चन करेंगे next, how many man reign as a king of Scotland throughout the play. पूरे के पूरे प्ले में स्कॉटलैंड, जब तक ये प्ले शुरुआत होता है, शुरुआत से अंत तक कितने राजाओं ने स्कॉटलैंड पर राज्य किया या स्कॉटलैंड के कितने राजा बने। तो सबसे पहला राजा डंकन था, इसके बाद डंकन को मार करके कौन बना, मैकबेथ बना। और मैकबेथ को मैकडफ मार देता है, लेकिन राजा कौन, आ, मैकडफ किसे राजा घोषित करता है, तो राजा डंकन के बेटे आ, मैकलम को, बड़े बेटे मैकलम को। तो तीन ध्यान रखना, कौन कौन, राजा डंकन, राजा मैकबेथ और इसके बाद राजा मैकलम बनता है। किसका, स्कॉटलैंड का। अगला 48 नंबर की बात करें, whom does Lady Macbeth frame for the murder of Duncan. ध्यान से सुनना, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि, अ, डंकन की हत्या के लिए लेडी मैकबेथ किसको फ्रेम करती हैं, अर्थात तो जो डंकन के ड्रंकन चैम्बरलेन होते हैं, यानी कि डंकन के जो शराबी चैम्बरलेन होते हैं, उसके अंगरक्षक होते हैं, उनके पास में खंजर को रख देती हैं और उनके शरीर पर खून वगैरह लगा देती हैं और फिर जो है उन्हीं पर राजा डंकन की हत्या का आरोप मढ़ देती है। Who kills Banquo, Banquo को कौन मारता है? तो बैंको और बैंको के बेटा फ्लिंस को दावत पर बुलाया जाता है ओके Macbeth के द्वारा, लेकिन आ, उसकी हत्या का षड्यंत्र रच दिया जाता है। Macbeth जो है वो उसकी सुपारी दे देता है। तो अब आंसर सुनिएगा, बैंको को कौन मारता है? A group of murderers hired by Banquo, sorry hired by Macbeth. Macbeth के द्वारा हायर किया जाता है, Macbeth के द्वारा सुपारी दी जाती है एक कातिलों को, मर्डरर्स को। ओके, तो बैंको को कौन मारता है? Macbeth द्वारा हत्यारों के एक समूह को Macbeth जो है कुछ हत्यारों को हायर कर लेता है Macbeth बैंको को मारने के लिए। अब आगे देखिएगा, who discovers Duncan's body. Duncan की बॉडी का सबसे पहले पता कौन लगाता है? तो सबसे पहले मैकडफ अंदर जाता है, तो मैकडफ। डंकन के शरीर का, बॉडी का सबसे पहले, मृत बॉडी का, डेड बॉडी का सबसे पहले पता कौन करता है? तो मैकडफ, ध्यान रखना। Whom does Macbeth see sitting in his chair, जो Macbeth होता है वो किसको बैठे हुए देखता है कुर्सी पर ड्यूरिंग दी ओके बैंकेट, यानी कि भोज के दौरान, जब रात्रि भोज चल रहा था उसके दौरान Macbeth अपनी कुर्सी पर बैठे हुए क्या देखता है, किसको देखता है? तो वो बैंको के भूत को देखता है कि बैंको का भूत उसकी कुर्सी पर बैठा हुआ है। अब अगला क्वेश्चन हमारा है, बैंको सन, बैंको का पुत्र कौन होता है? तो वो फ्लेम्स होता है दोस्तों। इसके आ, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। अगला वीडियो जो है, आ, अगले नेक्स्ट क्वेश्चन जो हैं वो इक्यावन से लेकर बावन तक यहीं पर क्लियर कर दिए, तो तिरपन से लेकर के सौ तक क्वेश्चन जो है वो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत साथियों।